कोरोना महामारी के इस दौर में स्थानीय निकायों की जिम्मेदारी काफी बढ़ गई है। उपराजधानी में महानगर पालिका इस जिम्मेदारी को निभा रही है, लेकिन अनेक ऐसे मामले हैं जिसमें स्थानीय मनपा प्रशासन को कटघरे में खड़ा किया जा चुका है। गलतियों को सुधारने अथवा कम करने की जगह मनपा अपनी ही पीठ ठोकने में लगी है। पिछले साल कोरोना जब पीक पर था, तब अस्पतालों से लेकर एम्बुलेंस और दवाओं के लिए लोगों को काफी परेशान होना पड़ा। उस समय तो मनपा जैसे तैसे अपनी पींड छुटाने में कामयाब रही, लेकिन इस बार शुरुआत में ही झटके लग रहे हैं और मनपा अपनी गलतियों को मानने के लिए तैयार नहीं।
आपदा अचानक घटने वाली वो घटना है जिससे सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। अचानक लोगों के जान माल का इतना भारी नुकसान हो जाता है कि जीवन को फिर से पटरी पर लाने के लिए विशेष सामाजिक एवं आर्थिक व्यवस्था और सघन प्रयास की आवश्यकता होती है। पहले ऐसे किसी संकट की घड़ी में कोई व्यक्ति, संस्था या सरकार राहत या बचाव कार्य करके अपनी जिम्मेदारियों से मुक्त हो लेती थी, परंतु अंतरिक्ष विज्ञान और सूचना तकनीक के वर्तमान दौर में जब हमें कई तरह की आपदाओं की पूर्व सूचना मिल जाती है तो आसन्न आपदा से संभावित जान माल की क्षति बच सकते हैं अथवा उसको कम कर सकते हैं। इसी सोच के आधार पर किए गए प्रयासों को आपदा प्रबंधन कहते हैं। इसमें स्थानीय निकायों की अहम भूमिका देखी जा रही है, क्योंकि शासन और प्रशासन के तंत्र को तो आपदा स्थल पर सहायता पहुंचानी होगी, परंतु उनकी राह स्थानीय निकाय से ही आसान हो सकती है।
अब इसे तीसरी लहर कहें या कुछ और, लेकिन पिछले सप्ताह भर में कोरोना के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। ओमाइक्रॉन की दहशत में आम लोगों को सख्ते में डाल दिया है। मनपा उन्हें आश्वस्त कर रही है, लेकिन झूठे दावों पर। प्रमाण है गैरेज में खड़ी एम्बुलेंस और शववाहिकाएं तथा स्टोर में दवाओं की किल्लत एवं जांच में सामने आ रही है कई गलतियां। मनपा की एम्बुलेंस और शववाहिका दुरुस्ती के लिए वर्कशॉप में लगी हुई हैं। महामारी को देखते हुए शहर में प्रत्येक जोन कार्यालय को एक एम्बुलेंस और एक शववाहिका मुहैया करवाई गई है, यानी सभी 10 जोन में 10 एम्बुलेंस और 10 शववाहिकाएं उपलब्ध करवाई गई हैं। लेकिन इनमें से 4 एम्बुलेंस और 3 शववाहिका खराब स्थिति में है। नतीजा ये हो रहा है कि मरीजों की संख्या बढ़ने के कारण लक्ष्मी नगर, धर्मपेट और मंगलवारी जैसे आबादी वाले जोन में अतिरिक्त वाहनों की आवश्यकता होने लगी है।
अब स्थिति ये आ गई है कि स्वास्थ्य विभाग को प्रत्येक जोन कार्यालय में वाहनों को किराए पर मुहैया कराने का प्रस्ताव बनाने पड़ रहे हैं। इन वाहनों को जोन अधिकारी के दौरे के लिए किराए पर लिया जा रहा है।
इसके साथ ही जल्द ही मरीजों को आपातकाल में अस्पताल में पहुंचाने के लिए परिवहन विभाग से मीडी बसों को अधिग्रहण करने का भी प्रस्ताव बनाया जा रहा है। बावजूद इसके मनपा स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि घबराने की कोई बात नहीं है, आवश्यकता होने पर एम्बुलेंस की संख्या को बढ़ाया जाएगा। दूसरी तरफ मनपा के यांत्रिकी विभाग का कहना है कि कार्यशाला में दो से तीन एम्बुलेंस और शववाहिका आई है। इन वाहनों में बैटरी समेत छोटी समस्या है, लेकिन ये सरकारी जल्दी कब आएगी कहा नहीं जा सकता। इंतजार ही एकमात्र आधार है, मगर महामारी इंतजार का मौका नहीं देती।
ये तो हुई वाहनों की व्यवस्था की बात। मनपा कर्मियों की बेरुखी भी कुछ कम नहीं है, जिन्हें कोरोना योद्धा का हम सम्मान दे चुके हैं। अब लगता है कि वो इसके हकदार हैं भी या नहीं, इसे कोई पॉजिटिव आया व्यक्ति या उसका परिजन अच्छी तरह से समझ सकता है। हल्का लक्षण होने पर अभी होम आइसोलेशन की सलाह दी जा रही है, लेकिन होम आइसोलेशन के दौरान मरीजों तक न तो मनपा की टीम पहुंच रही है और न ही उनके पास कोई व्यवस्था है। होम आइसोलेटेड मरीजों को दवा लेने खुद ही मेडिकल स्टोर तक जाना पड़ रहा है और इस दौरान चेन बढ़ने की आशंका से इनकार भी नहीं किया जा सकता। पॉजिटिव रिपोर्ट आने पर किसी कंप्यूटरीकृत आवाज की तरह मनपा के कंट्रोल रूम से फोन आता है, आप कोरोना पॉजिटिव हैं, सतर्कता बरतें, खुद को औरों से अलग रखें, दवा घर पर ही भिजवा दी जाएगी। बस हो गया। मनपा ने अपनी सेवा की स्थिति कर ली। अब मरीज को खुद को भरोसे ही रहना पड़ा। मजाल जो मनपा पलटकर कभी हालचाल भी पूछ ले।
लेकिन स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि मरीजों की हर संभव सहायता की जा रही है। होम आइसोलेशन में नहीं रहना चाहते तो मेडिकल, मेयो या फिर विधायक निवास में क्वारंटाइन हो सकते हैं। यहाँ पर मरीजों की इलाज और खान पान की निःशुल्क व्यवस्था है। मनपा के कॉल सेंटर में फोन करके एमएलए हॉस्टल, जीएमसी और आईजीएमसी में एडमिट हो सकते हैं। अब इसकी भी हकीकत जान लीजिए। बीते दिनों विधायक निवास क्वारंटाइन सेंटर में पीने के पानी के लिए जोरदार हंगामा हुआ था। भोजन करने के बाद पानी नहीं मिलने से कोरोना रोगी इमारत से बाहर निकलकर परिसर में जमा हो गए। ठेकेदार की तरफ से रात को पानी की कैन पहुंचाने के बाद मामला शांत हुआ। बता दें कि शहर में संस्थागत क्वारंटाइन सेंटर फिलहाल विधायक निवास में ही है। विधायक निवास की इमारत नंबर दो व तीन क्वारंटाइन सेंटर के लिए आरक्षित की गई है। इमारत नंबर दो में फिलहाल यहाँ पच्चीस कोरोना रोगी हैं। सुबह शाम इन्हें भोजन दिया जाता है।
कहा जाता है कि रोकथाम इलाज से बेहतर होता है। कोविड 19 महामारी से निपटने के दौरान जो सबक सीखे गए उनकी प्रासंगिकता अत्याचार संबंधी अपराधों को रोकने के संदर्भ में भी है। इनमें स्पष्ट तौर से वो उपाय शामिल हैं जो रोकथाम से बेहतर इलाज है, जैसे पारंपरिक सोच को कम प्राथमिकता देते हैं। जब जिम्मेदार इन चेतावनियों को नज़रअंदाज करते हैं तब इसका मतलब साफ होता है कि वो सुरक्षा मुहैया कराने की अपनी प्राथमिक जिम्मेदारी से मुंह मोड़ रहे हैं।
इसके साथ ही चिंता की बात तो महामारी को लेकर कुछ अधिकारियों की सक्रियता को लेकर भी है। हालांकि प्रतिबद्ध तो करती है, लेकिन अभी तक देखा जाए कि कोरोना महामारी के दौरान कथनी और करनी में काफी फर्क है।
दिन रात डटे हुए स्वास्थ्यकर्मियों, नर्सों और डॉक्टरों के अथक प्रयासों के बीच आम लोग महामारी से जूझ रहे हैं। केंद्र हो या राज्य, सरकारी ढांचे में दूरदर्शिता का अभाव और अन्य कमियां भी उजागर हुई है। लेकिन एक अजीब बात यह भी दिखी है कि सरकारों की आलोचना के बजाय दोष बड़े ही अमूर्त ढंग से सिस्टम पर मढ़ा जा रहा है। आखिर सिस्टम को ही क्यों कोसा जाता है? क्या इसीलिए कि उसे कोसने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता? सिस्टम हवा में नहीं बनता है, उसे तैयार किया जाता है और वो एक खास नियंत्रण में काम करता है। उसकी बागडोर उन लोगों के हाथ में होती है जो उसके जरिए सरकार और प्रशासनिक व्यवस्था चलाते हैं। एक बड़े सिस्टम के भीतर न सिर्फ उसके सब सिस्टम होते हैं, बल्कि उन सब की भी कई परतें होती है और हिस्से, जिसे कुल मिलाकर सरकारी मशीनरी कहा जाता है।
सिस्टम इसी मल्टी लेयर मशीनरी का एक केंद्रीय पुर्जा है, उसे चलाने वाला स्टीयरिंग कह लीजिए। इसीलिए जाहिर है कि अपने आप नहीं चलता और स्वतः स्फूर्त ढंग से काम भी नहीं करता। इसे चलाने वाले हाथ हैं, दिमाग हैं और एक भरी पूरी नौकरशाही और राजनीतिक नेतृत्व भी। वो व्यक्तियों से चलता है, वो व्यक्ति जो सरकार और प्रशासन का हिस्सा है। इसीलिए सिस्टम को कोसने का मतलब उसे निर्मित, संचालित और नियंत्रित कराने वाले व्यक्तियों को सीधे-सीधे आरोपों से बचाना है और सीधे-सीधे एक ऐसी बंद कोठरी में चीखने की तरह है जिसे कोई सुनने वाला नहीं और जहां अपनी आवाज ही लौट कर आ जाती है, जिसे ये कहकर धीरे-धीरे भुला दिया जाता है कि सिस्टम न सिर्फ ढीठ है बल्कि बहरा भी है। ये वही सिस्टम था जो अस्पतालों में बेड से लेकर ऑक्सीजन, दवाओं से लेकर वेंटिलेटर तक मुहैया नहीं करा सका, पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन नहीं उपलब्ध करा सका, शवों को दफना सकने के लिए कब्रिस्तान, न जलाने के लिए शमशान। सिस्टम ही हर चीज में पिछड़ता रहा, इसीलिए अंगुली उठाने का हक है।
महामारी के दौरान बढ़ चढ़कर भूमिका निभाने वाले वैज्ञानिकों, डॉक्टरों, नर्सों, सरकारी अधिकारियों और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिम्मेदार अधिकारियों को प्रशंसा और धन्यवाद ज्ञापन करते हुए जर्मन राष्ट्रपति फ्रांस वाल्टर स्टाइनमायर ने कहा था कि सरकार का तो ये कर्तव्य है और उसे करना ही होगा, लेकिन सरकार तो अपने ऊपर मास्क नहीं लगा सकती है और न ही हमारी जगह खुद टीका लगवा सकती है। यानी ये हम में से हर एक के ऊपर है कि अपना फर्ज निभाए। निसंदेह हमारा भी फर्ज बनता है। महामारी जैसे अभूतपूर्व, असाधारण और अप्रत्याशित समय में धैर्य और विवेक का जज्बा बनाए रखने के साथ-साथ सही जगह सही सवाल पूछने का साहस भी रखना चाहिए। लोकतंत्र में बतौर नागरिक इसे अधिकार ही नहीं फर्ज भी कह सकते हैं।
ये सच है कि लोग तंग आ गए हैं, सब परेशान हैं, लेकिन गुस्से का कोई मतलब नहीं, खीस का कोई औचित्य ही नहीं। आपस में फूट नहीं पड़ने देनी चाहिए। महामारी बीत जाने के बाद भी हमें एक दूसरे की आंखों में देखने की हालत में होना चाहिए। क्या कभी इसका मतलब ये नहीं हो सकता कि मैं खुद औरों के काम में आऊं, ताकि साथ खड़े होने वाली की चेन बने? कोरोना की चेन खुद ही टूट जाएगी। सावधान रहें, सतर्क रहें।